आपसे कहा है बारह वस्तुओं का क्रय मूल्य नौ वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है। Cost price of twelve articles is equal to selling price of nine. अब आपको मैं इतना अच्छा, इतना तो शायद आपको लायक बना पाया हूं कि अब आप इसका रेशो डायरेक्ट बना सकते हो। अगर ट्वेल्व और नाइन है तो रेशो नाइन और ट्वेल्व आएगा, नाइन और ट्वेल्व आएगा, है ना। अब मैं पूरा करके नहीं बताऊंगा, अब शॉर्टकट ही बताऊंगा तुम्हें। नाइन और ट्वेल्व को क्या लिख सकते हैं, थ्री रेशो फोर लिख सकते हैं, खत्म। अगला, अगला है दस पर दस वस्तुओं का डिस्काउंट पांच के लाभ के बराबर है। तो अगर डिस्काउंट और प्रॉफिट का रेशो बनाया जाए, डिस्काउंट और प्रॉफिट का रेशो बनाया जाए तो दस का डिस्काउंट पांच के लाभ के बराबर है, तो रेशो पलटेगा, दस पांच को पांच दस कर दो, पांच और दस, और पांच और दस को क्या लिख सकते हैं, एक और दो, ये हो गया। अब आपसे कहा है लाभ और डिस्काउंट। आप तो एक बात बताओ, आपको पता है कि कॉस्ट प्राइस से बनता है मार्क्ड प्राइस, मार्क्ड प्राइस पे डिस्काउंट देते हैं तो बनता है सेलिंग प्राइस। इन्होंने कहा है कि अगर डिस्काउंट, देखो डिस्काउंट किन के बीच में होता है, इन दोनों के बीच में डिस्काउंट होता है। डिस्काउंट कितना होना चाहिए, एक का, और प्रॉफिट किन के बीच में होता है, इन दोनों के बीच में प्रॉफिट होना चाहिए जो दो यूनिट्स होना चाहिए। इन्होंने कहा है कॉस्ट प्राइस तीन हो तो सेलिंग प्राइस चार हो, लेकिन इनमें तो एक यूनिट का डिफरेंस है, जबकि डिफरेंस दो का होना चाहिए। तो इसको अगर मैं सिक्स कर दूं, इसको एट कर दूं, तो देखो छह रुपए में कोई चीज खरीद के अगर आठ रुपए में बेचूंगा तो दो का प्रॉफिट होगा। और डिस्काउंट कब होगा, जब नौ रुपए पर मैं एक का डिस्काउंट दूंगा। नौ होगा तो आठ में बेचेंगे, एक का डिस्काउंट, छह की चीज को आठ में बेचेंगे, दो का प्रॉफिट, ये रेशो बन गया, है ना। अब बोला है प्रॉफिट का परसेंट बताओ, तो आप दो रुपए कमा रहे हो छह रुपए पर, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, यानी आप thirty three point three three percent का प्रॉफिट ले रहे हो, है ना। डिस्काउंट एक का डिस्काउंट है नौ पर, एक का डिस्काउंट ले रहे हो नौ पर, यानी आप इलेवन पॉइंट वन वन परसेंट का डिस्काउंट ले रहे हो। तो दोनों के बीच का डिफरेंस कितना है, इसलिए फाइनल आंसर आपका twenty two point two two percent आएगा। Twenty two point two two percent, C is the answer.